हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बाक तो आज हम एक और नया रीडिंग कॉम्प्रेंशन पैसेज लेकर आये हैं और यह मॉडरीट लेवल का पैसेज है लेट्स बिगिन हमेशा की तरह जो स्टाटेजी हमारी है कि हम परे कोश्टंस एक बार देख लें और कोश्टंस से हम आईडिया लग जाएगा कि पैसेज किस बारे में हैं और फिर उसके बाद पैसेज पर चलेंगे तो फर्स कोश्टन है according to the passage which of the following is not true about the characteristics of infobacity कि passage के साब से infobacity के बारे में कौन सा characteristics true नहीं है सही नहीं है ठीक है that means हमको यह word ध्यान रखना है passage पढ़ते समय कि infobacity क्या होता है अगे बढ़ते हैं which of the following is most important in sorry most opposite in meaning of the word given as bold as used in the passage passage में यह word दिया हुआ है इंटीग्रल तो इसका opposite meaning क्या होगा तो अगर आप न्यूस बगरा पढ़ते रहते हों तो कश्मीर ईशु के बारे में एक term हमेशा यूज करते हैं कि कश्मीर is an integral part of our country integral part का हिंदी होता है अभिन अंग जिके इंटीड मने अभिन हो गया part माने पर अंग हो गया कि हम हम बहुते हैं कि कश्मीर हमारा integral part है मनें उसको हम कभी से कहीं से भी अलग नहीं मानते तो इसका opposite क्या हो जाएगा अलग तो देखी क्या इसका meaning हो सकता है similar separate interwoven simultaneous and together तो इसका पहले question पढ़ लेते हैं तो question पढ़ते पढ़ते ही बहुत question का answers आप answer आप कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते है को शंदरी पढ़ लेते हैं which of the following is true according to the passage passage के साब से क्या true है ठीक है तब यह true और false वाले यह not true वाले question आजाएं यह inference वाले question आजाएं बोला जाएं can be inferred यह cannot be inferred ठीक है तो आपको सिर्फ कोशन नहीं पढ़ना है साथ में इसके options भी पढ़ने है चलिए आप पढ़ लेते हैं एक कहता है it is in our own interest that we keep check on the amount of digital information that we generate b the promise on which technology was designed was that it should make our lives simpler see it is best that we learn to survive without any technological intervention in our lives तो पहले ने क्या बताया कि हमारे hit में हैं कि हमें चेक करें कि digital information कितनी आ रही है जो हमने generate की हुई है दूसरा कि जो promise है कि हमारे life जो है वो simple होगी है ना दूसरा जो promise था कि हमारी technology जो है हमारी life को simpler बनाएगी वो ठीक है और थीसरा कि हमें technological advancement के बिना ही survive करना सीखना होगा ठीक है तो अब आप जब passage पढ़ेंगे तो साथ में बातों को विध्यान में रखिए आगे बढ़ते हैं which of the following can be most can be the most suitable title for the passage अब इसके लिए तो passage पढ़ना ही पढ़ेगा क्योंकि टाइटल तो हम तब पाएंगे जब हम passage में से जो keywords है important words उनको तलाश पाएंगे ना कि किसके बारे में ज्यादा बाते हो रही है जिसे माली जे कोई topic pollution है उस पर आपको कोई passage लिखते हैं तो pollution की ही चर्चा हो रही होगी इस पूरे passage में ठीक है ना तो technology said about reaching up reaching to people through the medium of technology technology के माध्यम से लोगों तक पहुंचने के बारे में क्या कहा है author ने ठीक है इसको भी मैं समझना होगा तो टोटल पांच question आपको दिए गया है अब हम बढ़ते हैं passage की और let's read together in our day and age technology is omnipresent and integral part of our lives आज के दिन में और यूग में technology जो है वो omnipresent है और हमारे lives का integral part है what is integral part अभिन अंग हम उससे कुछ से separate नहीं कर सकते चाहें गितना भी हम बोले हैं कि मुझे technology से बिलकुल भी समझ में नहीं आती है फिर भी हम कहीं ना कहीं technology use करी रहे हैं हम चाहें cycle चलाएं cycle चलाएं बस में बैठे हो फोन का इस्तमाल कर रहे हो इंटरेट चला रहे हो कुछ भी करिए आप technology से घिरे हुए है ले चारो तरफ यहां दो क्या गया Omnipresent Omnipresent आमिंडी की मतलब होता है और प्रेजन का मतलब होता है प्रकट होना तो ओमनी प्रजेट माने सब जगह विद्यमान होना तो क्या बोला कि हमारे आज की यूग में टेकनोलोजी जो है वो हमारे जीवन का अभिन और अंग बन गया है और हर जगे प्रजेट है हाईवर दा मेन परपस आफ टेकनोलोजी इस टो मेक आर लाइफ एसियर हलंकी हमारी टेकनोलोजी का जो मेन परपस है वो हमारी लाइफ को आसानश बनाना है डा रीक्शन ओन ओपीनियन्ज आपटेकनोलोजी आर बरी डायवर्स जो ओक्रिती क्रीन यह वपीनियंस पर मत वैचार योगों के है टेक्नोलजी के बारे में वो बड़े विभिन है अलग-अलग है इस यह वेरियस सेशन्स अड़ विमेंस फोरम कवर्ड दा इस साल बहुत सारे सेशन्स हुए है विमन्स फोरम पे जिसमें नई तक्नीक का हमारे दिन पर क्या हमारे दिन की जिन्दगी पर क्या प्रभाब पढ़ता है इंफुन्स माने प्रभाब पढ़ना वुस पर चर्चा हुई है इड वर्थवाइल एनलाइज नजरीया होता है इंडप्त माने होता है बहुत तसली से गहन चिंतन to understand how brought this debate कितना बड़ा ये debate है इसको समझने के लिए on the one hand technology and digital media can be a great help to reach out to other people and spread your message to a very large platform एक तरफ ठीक है कि एक तरफ technology और digital media जो है वो काफी मददगार सा भी होता है है ना हम तक पहुंचने के लिए ताकि हम जो message भेना चाहते हैं वो एक large platform तक पहुंच पाए जैसे कि अभी ही देख लिजए हम YouTube का सारा ले रहे है से क्या होँआ मैने घर बेट एक message दिया और आप तक पहुंच गया ठीक है दिस session how to be the session how to be a digital influencer was analyzing analyzing exactly this question and introduced various platforms and strategies on how to use the digital world to your advantage तो एक session चल रहा था जिसका नाम है how to be a digital influencer मने आप digital होकर कैसे influence कर सकते हैं उस पर ये topic चल रहा था तो उन्होंने काफी platforms introduced किये strategies introduced की कैसे हम digital world को अपने advantage में इस्तेमाल कर सकते हैं social media removes all distances जितने भी social media platforms हैं वो सारे ही distances रिमूव कर देते हैं जोग्राफिक हो social हो चाहिए hierarchical हो ठीक है जोग्राफिक का मतलब होगे boundary देश से दूशरे देश हो गया social का मतलब होगे समाज different different समाज के लोग होते हैं और hierarchical का मतलब होता है level आप चाहे boss हो हो चाहे employee हो चाहे servant हो कैसे भी आप level के employee हो सब के पास यह medium पहुंच रहा है you can reach at any time and communicate in real time आप किसी भी time पहुंच सकते हैं और बिलकुल real time मैंने आपको अभी यह बात बताई और अभी आप तक पहुंच के इसको बोलते हैं real time Thus a permanent link for communication has been created communication का जो permanent link है वो create हो चुका है Today everyone has the ability to transmit knowledge and thus credibility of the creator of knowledge is more important than even before अब क्या हुआ है आजकल हर कोई जो वेक्ती है उसके पास एक्षमता है कि वो knowledge को transmit कर सकता है इसलिए credibility माने विश्वस नियता जो है जिसने knowledge को create किया है वो पहले से जादा important बन गई है ठीक है आप तो जानी रहोंगे आजकल कितने fake news हैना हमारे सामने आती है हैना और problem यह कि जब से यह WhatsApp चलाना हमारे parents हमारे जो बुदूर टाइप के लोग जान गए हैं हैना तब से credibility और question में आगे क्योंकि वो सिर्फ देख के react करते है मैं नहीं बोल रहा है सब लोग ऐसा करते हैं पर majority of the people generally the old age people they react to the situation एक image देकर कुछ लिख दिया जाए तो वो उसको सच माल लेते हैं ठीक है ना क्योंकि वो इतने जादा भोले हैं कह सकते हैं कि वो हर चीज़ पर विश्वास कर लेते हैं क्योंकि हम भी तो यह कहते हैं वो ही सच हो सकता है उनको दिख रहा है सामने एक image है तो image से impression बन जाता है इसलिए important है कि जो वेक्ति knowledge को create कर रहा है कि वो कौन वेक्ति जब तक हम यह नहीं जानते जान जाते तब तक हम को information को आगे share ना करें यह हमारी responsibility बनती है technology has taken the universal communication method of storytelling storytelling and transformed it technology का किया technology ने universal communication method को बदल दिया उसको वहां से लिया to universal communication method थक storytelling का उसको transform कर दिया in a way that now more stories can reach more people ऐसे transform किया कि अब जादा से जादा stories और जादा लोगों तक पहुंच सकती है through social media platforms than ever before social media platform के जरीय यह पहुंच जाती है जो पहले नहीं पहुंच पा रही थी ठीक है people should find their digital media voice tell shareable stories and drive engagement people क्या कर सकते है people digital media voice को ढूंच सकते है जो भी stories share की जा सकती है उनको बताते है और उससे लोग engage हो जाते है ठीक है आगे बढ़ते है also it is very important to be authentic and truly about the message you are trying to convey through the digital media और यह भी जरूरी है कि जो भी हम message दे रहे हो digital media के through वो authentic हो वो genuine उसकी जो trunus है उसकी पहचान हो चुकी हो है ना आगे बढ़ते convey माने होता है message को share करना बताना समझाना another session the very same day analyzed how exactly the opposite is true and how new technologies actually cause stress and suffering because of a concept referred to as infobacity ठीक है असने एक और session हुआ जहां पर उसी दिन हुआ है दूसरा session जहां पर बिल्कुल पदल दिया है जिससे information consume और generate की जाती है people are trying to live 10 lives at once and a lot of stress and anxiety occurs from that लोग क्या करने है लोग एक साथ में दस दस जिन्दगिया जीने की कोशिश कर रहे है इससे stress आ जाता है इससे anxiety आ जाती है information क्या that we take in lot of lot of information हम ले लेते है बिना उसे process किये हम अपने use में कम लेते है ठीक है इसे बहुत से friends मेरे वैसे करते है कि मैंनों के video share किया उसने उन्होंने video को देखा है नहीं आगे उन्होंने share कर दिया यह बहुत से ऐसे होते है कि मैं youtube video में बनाता हूँ और मैं कहता हूँ उसमें कि हाँ इस video मैंने बनाया इसको आप देखे like किजिए यकीन मानिए कि generally लोग उसको like तो कर देते है बिना उसको देखे तो यह किया उन्होंने खुद के लिए process तो नहीं करा पर आगे transfer कर दिया इससे क्या होता है we are at the same time creators and victims of information overload हम information overload को create भी कर रहे है और साथ साथ में victim भी है कि अब आपको समय में आया कि infobacity क्या है तो infobacity term जो है यह दो words से मिलके बना है information और obesity information obesity को मिलाया और बनाया एक नया term infobacity okay इसको बोलते है जहां पर आप दो words को मिलाकर एक नया word create कर दें इसको बोलते है next video में आपको pontement you share करूंगा कि कौन-कौन से pontement you इस वक्त exist करते हैं कि सुभा का जो नाश्ता होता है उससे हम बोलते है breakfast और दुपर का खाना उसे हम बोलते है lunch लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हम नाश्ता नहीं कर पाते और हम नाश्ते के टाइम के गुजरने के बाद माली आप नाश्ता शुबह सुबह साथ बजे करते हैं और lunch आप करते हैं दुबह एक बजे और इस टाइम आप ग्यारा बजे कुछ स्कूटर के फॉर्म में उसमें दो पहिये तो ऐसी लगे हुए थे एक एडिशनल में पहिया लगाया लगाया गया था जिसमें आप सूटकेस के उस पहिये पर बैठके जा भी सकते हैं जैसे आपने देख्या होगे ना स्कूटर जो बच्चों के लिए आते हैं वैसा तो बता उसका नाम क्या था सूटकेस भी था वह और साथ में स्कूटर भी था ठीक है तो उसका राम था स्कूटकेस स्कूटकेस नाम था उसका ठीक है तो जो दो शब्दों से मिलाकर एक नया शब्द बनाया जाए उसे पॉंटमेंट यू कहा जाता आगे बढ़ते है Thus it is obvious that technological advancement has failed at its mission of making everybody's life easier as many people are reacting negatively to it इसलिए परडाम सुरुप हम यह कह सकते है कि जो technological advancement है वो अपने mission में fail हो गया mission क्या है कि हमारी जिंदगी आसान बननी चाहिए है न क्योंकि लगबग लोग उससे negatively react कर रहे ठीक है तो passage काफी informative था और language बिसकी काफी अच्छी थी आगे बढ़ते हैं तो अब हम वापस question पर move करते हैं और देखते हैं question के answer क्या क्या है आप वीडियो को pause करिये और answer ढूंडने की कोशिश करिये वेड़ी चलिए तो देखते हैं infobacity क्या मतलब है और क्या इसमें true नहीं है तो पहला कहता है the pace of our lives has increased significantly due to technology तो ये तो true हो गया तो true गया तो गया तो तो गया लिटी लगा लीजे तो तो इन विद आप आफ टेखनोलोजी पीपल ट्राय तो दो multiple things at the same time leading to stress stress भी उनको हो जाता है तो ये भी true हो गया तीसरा technology makes our life sedentary and leads to health problems ये भी वहां लिखा हुआ था stress और anxiety चौथा due to technology each individual is bombarded with excess information ये भी वहां पे लिखा हुआ था तो चारो दो true हो गया अब क्या answer होगा तो option 5 पढ़ते हैं all the options are true according to the passage ये है इसका answer ठीक है आम शूर बहुत दोग सोचते हों कि इसमें तो not true पूछा था फिर true कैसे इसका answer हो सकता है तो आपको तो option देख के बात करने option 5 ने क्या बताया कि जितने भी विकल को पढ़ दिये गए इन में से कोई भी not true नहीं है इसका answer 5 होना चाहिए आगे बढ़ते हैं फिर पॉस करके देख लीजे अच्छा ये तो हमने बताया ही था इसका answer second होगा separate चलिए third question solve करते हैं तो पूछा क्या कि कौन सा है ना इन में से true है passage के according तो पहले ने बताया इस इन आर इंट्रेस्ट हमारे हितमे हैं कि हम amount of digital information को check करें कितनी जादा information हम भेज रहे जन्रेट कर रहे तो यहां पर digital bulimia concept आया था पुध्यान होगा info-based study concept आया था इसलिए A तो इसका answer लग रहा है भी रुख जाते हैं B ने बोला कि promise on which technology was designed was that it should make our lives simpler तो simpler वाली बात भी तो की थी ना कि mission क्या था उसका कि that our life will be easier तो B तो इसका answer होगा ही होगा C ने बोला कि हमें survive करना it is best that we learn to survive हमें survive करना सीखना होगा बिना कि see technological intervention की है थो फ़ी पैसेड में ये नहीं बोला कि technology का होना बिल्कुल गलत है ठीक है तो C तो इसका answer नहीं हो सकता है ठीक है अब जब C नहीं हो सकता है तो दूसरा इसका answer कट गया तीसरा इसका answer कट गया Only और देख लेते हैं बी तो confirm है तो only तो इसका आंसर नहीं हो सकता है एना एक बार फिर से पढ़ लेते हैं कि हमारे interest में है कि हम चेक करें कि कितनी information हम generate कर रहे हैं बिल्कुल तो इसका answer A होना चाहिए तो इसका answer बनेगा first both A and B चला के बढ़ते हैं next question which of the following can be the most suitable title for the passage क्या हो सकता suitable title passage का तो पहला है the paradox of technological advance what is the paradox जहां पर एक बार सच हो और उसकी विपरीत वाली भी सच हो जाए चीक है उसको बोलते है paradox second the difference different types of technology available विबन प्रकार की जो technology available है उसकी बात कर रहा है तीसरा technology progression the road to nowhere technology progress कर रही है पर road कहीं लेके हमको नहीं जाती चौता है technology and gainful insight technology और उसके लाव पाच बाच बाच टेक्नोलोजिकल progress across the continents अब अगर आपने पैसरी मेरे साथ पढ़ा हो तो आपने देखा होगा कि advance की paradox को तो की बात तो नहीं की है advantage और disadvantage की बात की है ठीक है paradox का मतला होता है बिल्कुल opposite भी सही हो जाए तो one तो इसका अंसर नहीं हो सकता ठीक है second है कौन-कौन से प्रकार की technology आज चुकी है उसकी बात भी पैसरी नहीं करी थी पांचवां there are continents की बात नहीं करी थी के फीप ओंच के पर पहुंच गया है किसी भी country का किसी भी सी अंध नाम तो लिया गनी गया औ और सिर्फ फाईदे।कुकी हम बता था तो अंधW according to the author which of the following which of the following can be said about reaching to people through the medium of technology क्या कहा जा सकता है तो ए ने कहा today's digital age has made it essential for an individual to send a message that is genuine in nature जरूरी है कि जो भी आप message भेजें वो genuine होना चाहिए बिल्कुल ये author ने suggest किया था तो A का answer है B the ability to impact many people through a message is solely dependent on the number of times he or sorry the same message goes out regardless regardless of its authenticity message अगर आप भेज रहे हैं तो चाहें वो genuine हो चाहें नहीं हो है ना आप उसके कितनी बार भीजते हैं उस message को उससे इसका impact पड़ता है ऐसा पैसे में था क्या तो इसका answer बिल्कुल नहीं passage में ऐसा कुछ भी नहीं mention था ठीक है इसलिए 20 का answer नहीं हो सकता है ठीक है अब 20 का answer नहीं है तो पांचमा कट गया एना चौता कट गया और दूसरा भी कट गया और क्यूंकि ए है तो इसका answer पहला भी नहीं हो सकता है only C नहीं हो सकता सी वह पढ़ लेते हैं the technology has made it easier to reach out to the masses बिल्कुल साइस का answer बनेगा ANC ठीक है तो हम शोर यह पैसे दक पर समाज में आया होगा questions भी आपके सही हुए होंगे तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई कर दो कर दो कर दो कर दो